कैसे हैं आप सब लोग? सारा काम हो गया मेरा किचन का, सोने को, सोना को बस खाना खिलाया। बाल गीले ही मतलब नहाते तो थोड़े बहुत तो गीले हो ही जाते, सोना जग गई है। और टाइम ज़्यादा नहीं हो रखा, आज धूप बिल्कुल भी नहीं निकली है, बिल्कुल भी। मोटर चलाई थी, चोटी बनाने जा रही हूँ। हाँ? क्या चाहिए? बहुत नुकसान करती है मेरे एक किलो दूध में मुँह डाल दिया। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देख मैं आऊँ, आई है। रो, रोना नहीं, देख। जुर्राब वगैरह उतरने नहीं देती सोना के वो। ये मतलब ज़्यादा इसको बिल्ली को प्यार कर लिया, बिल्ली मुँह उसमें दूध में पानी वो मुँह दे के चली गई। नहीं, इसको नहीं वो करना है। ये है ना जानवर है, देखिए हम अपनी बोल सकते पर जानवर नहीं बोल सकते। तो मैंने इसको एक दो बार दूध दे दिया, देखो अब पीछे पीछे आ रही है, देखो। पर इसकी आदत बहुत ख़राब है, दूध जैसे पता नहीं चलती कब किचन में घुस जाती, बहुत बार दूध ख़राब कर दिया इसने। जाने दो। आ जाओ आ जाओ। और बोल रही है इसमें चलो, किचन में चलो। और हमने कोई पाला नहीं है, बहुत सारी बिल्लियाँ यहाँ पे। जाओ जाओ, चलो।
ये तो बैठने की
आज धूप नहीं निकली, बहुत ठंड है, बहुत ठंड, ज़्यादा काम ही नहीं किया जा रहा। तो चलिए थोड़ी चोटी कर लूँ, थोड़ी शक्ल सी सही कर लूँ, तब करते हैं।
क्या हुआ? हम्म, कहाँ जा दिया ये?
हाँ। क्या चाहिए?
प्यारी बच्ची।
क्या चाहिए तुमको?
बिल्ली है। कोई बच्चा नहीं।
क्या चाहिए? क्या चाहिए? म्याऊं म्याऊं। लो जा जा। चलिए तो कर ले, फिर बैठते हैं। हीरो बनाने की तैयारी। पर इनको कुछ चीज़ मेरी पसंद नहीं आती है। बोले कि ऐसी लिए मतलब हर चीज़ में इनको लड़ना होता है।
इतनी मोटी मोटी।
ठंड नहीं लगेगी। इतनी अच्छी बीबी ढूँढने से नहीं मिलेगी, दिया लेके ढूंढोगे तो।
तो मुझे तो मिलेगी मुझे ढूँढने की ज़रूरत क्या है?
पता कितने अच्छे से मैं बोली हूँ लेके आई और वो कर रहे हो। बिल्ली मत पकड़ो वंशिका।
बिल्ली का उसमें घुस गई इसने पकड़ के
भाग भाग दो, भाग, भगा दो, नहीं लग आप ऐसे ही से।
किसने फेंक दी?
आ, उससे वो लग जाएगी, भगा।
हैं? ठीक नहीं बैठ।
पेट थोड़ा अंदर करना पड़ेगा तब कुछ
नहीं इतनी
अच्छी लग रही है? ठंड तो नहीं लग रही?
हैं?
ठंड तो नहीं लग रही?
एक मिनट मालूम पड़ जाएगी ठंड लग रही लग रही वो तो गाड़ी पे चलूँगा मैं।
अच्छा थोड़ा तारीफ़ कर दो कर।
काय की?
कितनी अच्छी।
आई ना रही सही।
टोपा लगाए दिखा।
हेलो।
अब ठंड नहीं लगेगी। चलो ठीक है।
सही तो आई है।
आप सब्ज़ी ले आओ जाके। बस इसीलिए पहनाई थी काम निकालने के लिए। ठंड ना लगे। ठंड लगेगी तो फिर काम भी तो नहीं करोगे?
हम्म।
तो जाओ फिर आप जल्दी से। सब्ज़ी ले आओ कि जो आलू लिया ना और टमाटर वमाटर लिया ना है?
मैंने भी जैकेट पहनी।
सारी ले आऊँगा सब्ज़ी।
हाँ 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 वंशिका ने भी शोना ने भी पहनी है सबने पहनी है।
साना ने नहीं पहनी है पापा ने नहीं पहनी है मैंने पुरानी।
और तो, तो तुम्हारी अभी है उसकी।
अरे अभी नहाई नहीं इसलिए निकाली नहीं है।
हाँ, बस आप समझ रहे हो इन वंशिका का मतलब है सोना को पिनाई तो मुझे भी पर सोना के पास ऐसी जर्किन नहीं इसलिए तुम्हें पिनाई।
मैंने।
वो तुम्हारी ये है कहीं मौसी मौसी के घर पे जाओगी तुम्हारी थोड़ी बड़ी है और तुम्हारी भी तो अभी नहीं है।
ये क्या लिखा है? ये क्या लिखा है?
हाँ उतार दो। की सब्ज़ी बना रहे हैं तो फिर ये मेथी थोड़ी सी ना पहले धो लेती हूँ ज़्यादा मट्टी है फिर काटने के बाद धो लूँगी। थोड़ी सी भूख लग गई थी तो ये मखाने रखे थे काफ़ी दिन के इसमें नमक और थोड़ा सा मिर्ची और थोड़ा सा नींबू डाला और समय साढ़े तीन हो रही है देखिए। और ये एक दो बर्तन है पर इसे अभी नहीं धोऊँगी ठंडा लग रहा है ये देखिए। ये धो लेती हूँ थोड़ी। मट्टी निकल जाएगी ना तो सही रहेगा बहुत सारी हो जाती है दो ऐसे भी धुल जाएगी थोड़ा पानी ना छुट जाएगा इसमें ना महक आ रही थी मतलब। तो ये देखिए। अब इसको थोड़ी देर नचुड़ने के लिए रख देंगे ये सूख जाएगी और ये बर्तन धो लूँगी तब तक। जब लेके आए थे ना तभी मैंने बताया था। और ये सीख इस पे मन जाइएगा वो दाग लगा है पता नहीं किस चीज़ का। पुरानी है ना ये तो ये धुल गई इसे थोड़ा नचोड़ लेते हैं। तो यहाँ पे मैं मेथी साफ़ करने लगी हूँ बैठ के कंबल में ही ठंड बहुत लग रही थी दो दिन से बहुत ज़्यादा ठंड है। तो यहाँ पे मैंने उसमें धो लिया था और धोने के बाद पानी इसका नचुड़ गया, झाड़ ली थी, नहीं तो ऐसे तो पूरे बिस्तर में पानी पानी हो जाता। और ऐसे ही हम ज़मीन पे, मैं बच्चे खाट पे बैठ जाते, मैं ज़मीन पे वो कर लेती हूँ। ठंड बहुत हो रही है, बहुत ज़्यादा हो रही है, क्या बताऊँ मतलब काम ही नहीं होता मुझे तो। मतलब पिछले साल इस साल ज़्यादा ठंड होने लग जाए ना तो कमर में दर्द होने लग जाता, पर अभी तो नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे ये मेथी उस दिन लेके आए थे तो इस बीच इसको बंधा हुआ रख दिया। आप सोच रहे हो कंबल पे मेथी रखी, कंबल पे नहीं रखी है, प्लेट में रखी है। बीच बीच में से ना मतलब बीच में गल सी गई है तो ऊपर ऊपर से अच्छे अच्छे वो निकाल लूँगी। बैठी हुई थी तो निकालने लगी हूँ यहाँ पे। और आज अभी तो देखिए सर्दी के टाइम है, सर्दी के टाइम में ये अच्छा लगता है। और सब्ज़ी लेके आए हैं अभी मैं सोया पालक का, हमारे यूपी के साइड में ना सोया पालक का साग ज़्यादा चलता है, उसकी खुशबू ज़्यादा होती है, तो इसीलिए आ, मतलब कम इनको पसंद है, पर मुझे बहुत पसंद है सोया पालक का साग। और आज बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है, पता नहीं निभा पाऊँगी कि नहीं। यहाँ रात में जा रही हूँ कहाँ पे, आप लोग देखिएगा कहाँ जा रही हूँ। ये चले गए हैं सब्जी पे और लेने के लिए। और देखिए अभी मैं दिखाती हूँ, ये देखिए बे वो मक्के का आटा, बाजरे का आटा भी लेके आ रही थी, पर बाजरे का था नहीं तो मैं मक्के का ही आटा लेने के आ गई थी। यहाँ पे मैं मेथी की वो सब्ज़ी छौंक दे रही हूँ, लहसुन और ये सूखी मिर्ची मैंने रख ली है, अभी मेरी सूखी मिर्ची ख़त्म हो रही है थोड़ी सी, पर लाऊंगी। अब पर अभी के लिए तो हो जाएगा इतना, ठीक है। और आज मैं अपना दोपहर से ब्लॉग स्टार्ट की थी, दोपहर से और रात तक का आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छा लगेगा। तो मेथी की सब्ज़ी तो कई बार शेयर की है, पर कुछ लोग आप लोग उबाल के, मैं उबाल के बनाती हूँ, मैं उबाल के नहीं बनाती, कच्ची बनाती हूँ, कच्ची ही पसंद लगती क्योंकि वो कढ़ाई में लग लग के बनती है ना तो और ही अच्छी लगती उबाल के इतनी अच्छी नहीं लगती मुझे। तो यहाँ पे काट के मैंने दो बार और धो ली है और लहसुन और सूखी मिर्ची भुन जाएँगी, इसमें मेथी दे दूँगी, ये धीमी धीमी आंच पे बनती रहेगी। तब तक मैं अपना और कोई काम देख लूँगी। ये देखिए, पूरी गड्डी कर ली थी। और हाँ ये पुराने आलू नहीं है, नए आलू है, नए आलू आ गए, नए आलू के पराठे और ये सब। देखिए, गर्मी में तो नहीं खाए जाते, सर्दी में ही मौका होता है खाने का, पर इनको थोड़ा सा नहीं खाते हैं। पर मैं कल पक्का बनाऊंगी आलू पराठे, बहुत कम हो गए हैं हमारे घर में आलू के पराठे। और कल वंशिका का टेस्ट भी है। यहाँ पे ये नमक लेके आए थे। अच्छा इस नमक के लिए कमेंट आया था, ये कम, नमक अच्छा नहीं है। तो अगली बार से मैं कोशिश करूँगी दूसरा वाला नमक लेके। बच्चे लेके आ जाते, ये लेके आ जाते, फिर ध्यान ही नहीं रहता, अरे ये वाला नमक नहीं मंगाना चाहिए। मेथी आलू में नमक मिर्ची डाल दी है, ये बनती रहेगी सादा सिंपल से। इसके साथ बना रही हूँ। सच्ची में खाना खा के मज़ा आ गया आज। मैंने सोचा था ये नहीं खाएंगे, पर आपको पता है इतनी आ, सारी मक्के की आधी किलो तो लेके आई आई थी बीस रुपए का। था नहीं तो गेहूं की रोटी भी बनाई है और मक्के की। मक्के की दो दो रोटी मिली, वंशिका ने एक खाई है, सोना ने एक नहीं, एक भी नहीं खाई क्योंकि मक्का ठंडी होती है। दो मैंने खाई है, दो या तीन हस्बैंड जी ने खाई हैं बस। और इसमें थोड़ा सा मैं नमक डाली है क्योंकि फीका लगता है। और मैं पास से भी दिखाऊंगी, मुझे इतनी आती नहीं है, फ़र्स्ट टाइम मक्के की रोटी बनाई है, पर मेरी बहुत अच्छी बनी थी, फूली फूली। थोड़ा सा गेहूं का आटा मिक्स करना होता है, चाहे बाजरे की रोटी हो चाहे मक्के की हो, क्योंकि वो जुड़ती नहीं है। गेहूं का आटा तो मिलाना ही होता है और मेरे ख्याल से सभी को आता होगा। तो यहाँ इसे, ये गेहूं के आटे के जैसे नहीं गूंदा जाता है, इसे थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से साना जाता है। इस तरीके से अभी देखना मैं बताऊँ, मम्मी से देखा है, ये देखिए इस तरीके से किया जाता है। आप लोग कमेंट करिएगा क्या सही मैं कर रही हूँ। इसी तरीके से पानी लगा लगा के इसी तरीके से इसको आ, मसला जाता है। और बहुत सारा एक साथ में मसला नहीं जाता, थोड़ा थोड़ा जितनी रोटी बनेगी उतना ही इसको सानेंगे, नहीं तो ख़राब हो जाता है। तो ये देखिए ऐसे कर करके मैंने कर ली। और इसकी लोई भी अलग अलग तरीके से बनती है, ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए पास से भी मैं दिखा दूंगी, नहीं तो आप लोग बोलेंगे पास से नहीं दिखाया है। तो अभी मैं देख, ये देखिए इस तरीके से और थोड़ी फट भी रही थी, पर मैंने बहुत सावधानी से बनाया। ये देखिए, ये पास से दिखा रही हूँ और काफ़ी फूली फूली रोटी बनी, ये भी देख सकते थोड़ी थोड़ी फूल गई है। ये पहली रोटी थी, पर बाद में मेरी सारी रोटियाँ फूली, पतली पतली छोटी छोटी सी बनाई हैं, अच्छी लगे देखने में देखने में अच्छी लगेगी तो देखिए खाने में भी अच्छी लगेंगी। तो पहली बार मैंने ये बनाई है और मेथी आलू के साथ मक्के बाजरे की रोटी तो सबसे बेस्ट है। देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से लिया और साथ में उसको आटे को मलते भी जाएँगे क्योंकि जितना अच्छे से मलेंगे उतने अच्छे से रोटी निकल के आएगी। सोना को रोटी ये खिला रहे तब तक क्योंकि इसमें टाइम लगता है। ये देखिए इस तरीके से करना होता है। एक्स्ट्रा आटा है वो निकाल देते हैं, थैली में सामने रखा ही है। और ये देखिए थोड़ा सा मैंने चकले पे भी ऐसे कर लिया है। अब दोनों तरीके से मैं बता रही हूँ, चकले पे थोड़ा सा आटा लेके वैसे भी कर लिया और वैसे भी कर लो। जब अपने ऊपर ज़िम्मेदारी आ जाती है ना, सब निभा लेते हैं। <laughs> ये देखिए इस तरीके से किया और हाथ हल्के हल्के ऐसे मैंने वीडियो स्पीड दे दी है तो आपको लग रहा होगा तेज़ तेज़ कर रही हूँ, तेज़ तेज़ नहीं कर रही हूँ, बहुत हल्के हाथों से कर रही हूँ। ये देखिए दिख ही रही होगी पतली पतली और वैसे बनाई क्योंकि गैस है, गैस पे कच्ची ना रह जाए, धीमी आँच पे बनाई है मैंने। ये देखिए और आप बताइएगा कैसी। और हाँ, इन्हें जैसे रात को रोटी बनाई, सुबह बच गई ना तो दूध में मीज के खाइए। बहुत छोटे पे खाया था, अभी तो नहीं, बहुत टाइम बाद मैं खा रही हूँ। वो ये देखिए धीमी आँच कर रखी है तो, पर मैं अभी बाजरे का भी आटा लेके आऊँगी और ये भी सर्दी में सही रहता है। और इन लोगों को रोटी देती जा रही, सोना ने खा ली, अब इनको दे दे रही हूँ। सोना ने खा ली, वंशिका वंशिका पापा खा लेंगे। देखिए घी लगा के और मेथी के साथ, मेथी की भुजिया के साथ ये चीज़ अच्छी लगी। देखिए फूल गई ना रोटी, ये देखिए फूली फूली घी लगा दिया है। आप लोग भी आ जाइए, आप लोग भी खा लीजिए। और मैंने सब्ज़ी भी काफ़ी ज़्यादा बनाई थी और सब्ज़ी इसके साथ लग भी जाती काफ़ी ज़्यादा। ये देखिए मैं इनको दे दे रही हूँ, ये अपना खाते जा रहे हैं और वंशिका ले जाती, देखिए आप लोगों को दिखा रही हैं। और इसी थाली में खा लूँगी, ज़्यादा नहीं बनाई थी। ये देखिए स्वाद के टाइप बनाई थी। और गाँव में तो इतना सारा बाजरा होता है, कोई खाता नहीं, यहाँ पे ख़रीद ख़रीद के ला रहे हैं। ये देखिए ये मैंने पूरी हाथ से बना के आपको दिखाई थी। ये देखिए सावधानी से बनाएँ, बन जाएँगे फूली फूली बढ़िया बढ़िया अच्छे अच्छे से। कोई काम करो मेहनत से करो, अच्छा लगता है मुझे ये सब, मतलब ऐसे काम करना, चूल्हे पे रोटी बनाना। आप लोगों ने गाँव में देखा होगा मैं चूल्हे पे बनाती थी, मुझे अच्छा लगता था। तो मैंने आपको दो तीन रोटियाँ बना के दिखाई हैं। नहीं आप बोलो एक ही रोटी, ये कमेंट आ जाते तो मैंने पूरी रोटी दिखाई है। तो चलिए मैं बना के मैं भी खा लेती हूँ, इन लोगों ने खा ली हैं। और ये दो दो रोटी हो गई थी और खा के फिर आगे का ये किचन विचन सारा साफ़ कर दूँगी, फिर करूँगी। तो खाना आना खा लिया था, यहाँ पे कमरों की और किचन की लाइट बंद कर दी है। यहाँ पे भगवान का नाम ले रही हूँ सोने से पहले। और ये देखिए किचन और कमरे की लाइट बंद कर दी, इस कमरे में लॉक लगा देंगे और फिर चलते उस कमरे में। रात का ये यही काम होता है बच्चे और वो टीवी पे खेल रहे हैं। और ये मैं बिस्तर लगा रही हूँ ज़मीन पे, आप लोगों को पता है हम लोग ज़मीन पे ही सोते हैं।
मम्मी के घर पे भी हम ऐसे ही सोते थे अच्छा लगता है। मम्मी का नाम आया है तो अब ऐसे लगता है मम्मी के, होता है ना इतने इतने दिन जा नहीं पाऊँ तो लगता है मम्मी के घर जा नहीं पाऊँ, क्योंकि इतनी को सोचती हूँ, अब जाऊँगी अब जाऊँगी। अब शादी के बाद कितना कुछ बदल जाता है, कहाँ मम्मी पापा के बिना रह नहीं पाते, भाई बहन के बिना। और अब मुझे कितना टाइम हो गया जब से नहीं जा जा पाई हूँ। तो ऐसे लगता है अब नहीं जा पाऊँगी, अब पता नहीं कब जाऊँ, अब नहीं जा पाऊँगी, अब नहीं, अब जाऊँगी, अब नहीं। तो मन में ये लगता है अरे अब तो शादी ब्याह कोई ज़्यादा ज़रूरी हो तभी जा पाएँ। बहुत रिश्ते बदल जाते हैं। ये देखिए मेरा बिस्तर हो गया है, रजाइयाँ रख ले रही हूँ। बस ये देखिए, ये था मेरा वीडियो और इनकी रजाई है और कंबल ले ले रही हूँ, कंबल को मिक्स कर लेते हैं। दो दूसरी रजाई नहीं निकाली और इस कमरे में वैसे भी आपको पता पूरा बंद कर लेते हैं। और ये तकिए रख लिए हैं, कितना अच्छा लग रहा है ना। ज़मीन पे सोना किस किस को पसंद है वो बताइएगा। ठीक है, अच्छा लगता है हम लोगों को। और शाम को टीवी चल रही है, टीवी देखते जाएंगे, पर सर्दी बहुत है, फिर से कह रही हूँ। तो बस ये सब था, मम्मी के टाइम पे अच्छा लगता था। अभी थोड़ा अपने ऊपर ज़िम्मेदारी आ गई है तो थोड़ा सा वैसे लगता है। अभी मैं ऑल आउट जला दूँगी और पर्दा गिरा दूँगी। ये है नहीं, ये अभी आ जाएंगे, रात को इनको जाना पड़ा कहीं काम से, ज़रूरी काम था। तो चलिए इस वीडियो को एंड करते हैं, अगले ब्लॉग में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय। अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, फैमिली का भी, और तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।